आज की इस वीडियो में मैं आपको चोला वन मोबाइल ऐप से तीन लाख रुपए तक का loan कैसे मिलता है कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। इस ऐप पर आप कम से कम दस हज़ार रुपये और मैक्सिमम तीन लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। इस ऐप पर आपको दो तरीके से loan मिलता है, एक स्मॉल loan मिलता है जो कि आपको दस हज़ार रुपये तक मिलता है, जहाँ पर आपको कम से कम सिबिल और कम से कम सैलरी की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे ही अगर आप तीन लाख रुपए का loan लेंगे तो तीन लाख रुपए के loan के लिए आपके पास अच्छा सिबिल और अच्छी सैलरी का होना बहुत ज़रूरी है। इस ऐप पर आपका नॉर्मली साढ़े छः सौ अगर सिबिल स्कोर है तब भी आपको loan मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप जो है प्ले स्टोर पर जाएंगे, चोला वन नाम की जो ऐप है इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपके सामने ओपन का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको टेन डिजिट मोबाइल नंबर जो डालना है, उसके बाद इनेबल लोकेशन टू प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा और यहाँ पर आपको एक एम पिन बनाना है, यानी कि मोबाइल ट्रांजैक्शन पिन बनाना है। यहाँ पर आप पिन बनाएंगे, उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे आपका एम पिन पूछेगा, एम पिन डालकर यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपकी लोकेशन मांग रहे हैं, फ़ोन एंड डिवाइस की permission, SMS permission, media and storage की परमिशन मांग रहे हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक टिक, यहाँ पर आपको टिक लगाना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सभी जगह आपको अलाउ अलाउ करना है। अब आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि गेट your loan now. यहाँ पर आपको दोस्तों हंड्रेड परसेंट पेपरलेस तरीके से loan प्रोवाइड होता है। यहाँ पर आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर loan अमाउंट पूछी जाती है, आपको कितने loan की आवश्यकता है, तो जितने loan की भी आपको आवश्यकता है उस अमाउंट को आपको यहाँ पर डालना है। मानकर चलिए कि हम यहाँ पर अगर आप पचास हज़ार रुपये डालते हैं तो उसकी हम ई एम आई को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कम से कम हम यहाँ पर बारह महीने, चौबीस महीने, तीस महीने और छत्तीस महीने तक के लिए loan ले सकते हैं। loan का जो टेन्योर है अभी हमने यहाँ पर चौबीस महीने सेलेक्ट किया है। उसके बाद फिर से हम अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि एंटर पैन नंबर, यहाँ पर हमें पैन नंबर डालना है और यहाँ पर जो है एक टिक लगाकर कंफर्म पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमसे हमारी एलिजिबिलिटी पूछी जा रही है, यहाँ पर हमें अपना पैन नंबर देना है, यहाँ पर हमें जो है फुल नेम देना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देनी है, यहाँ पर हम जेंडर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे और कंफर्म पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछा जा रहा है, यहाँ पर हम सैलरीड हैं, प्रोफेशनल हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, टिक करेंगे। उसके बाद सेक्टर कौन सा है, यानी कि हम गवर्नमेंट जॉब करते हैं या प्राइवेट जॉब करते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अपनी कंपनी का नाम सेलेक्ट करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देखेंगे मंथली सैलरी सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारी जो भी डिटेल होगी दोस्तों वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगी, जो भी हमने यहाँ पर डिटेल दी है। अगर हमें लगता है कि कहीं पर हमारी डिटेल गलत दी गई है तो हम यहाँ पर एडिट पर जाकर उसको एडिट कर सकते हैं, वरना यहाँ पर दोस्तों टिक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों please wait you are reviewing your application. जो हमारी एप्लीकेशन है, हमारी एप्लीकेशन पे हमें कितने का loan मिलेगा वो यहाँ पर सर्च करके अभी दिखाया जाएगा।
अभी आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, हमारे सामने दो ऑप्शन आ चुके हैं, यानी कि हमें यहाँ पर एक तो यहाँ पर instant personal loan मिल रहा है जो कि दस हज़ार रुपये तक का है, जो कि हम बारह महीने तक के लिए ले सकते हैं। और इसके साथ साथ एक और loan है जो कि बताया गया है कि हम जो है तीन लाख रुपए तक के लिए ले सकते हैं, पर यहाँ पर दिया गया है कि higher amount extend tenure, maximum loan tenure छत्तीस महीने, यानी कि यहाँ पर हम तीन साल तक के लिए इस loan को ले सकते हैं। यहाँ पर नीचे है कि available upload new bank statement. तो यहाँ पर दोस्तों दो loan है, अगर हम ऊपर वाले loan को लेंगे तो ईजी मिल जाएगा, यहाँ पर हमें ज़्यादा सैलरी की भी आवश्यकता नहीं है और ज़्यादा सिविल स्कोर की भी आवश्यकता नहीं है। तो अभी हम यहाँ पर दस हज़ार का जो loan है दोस्तों इसी को जो है लेंगे, जो कि बारह महीने के लिए हमें मिल रहा है। यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट योर केवाईसी, हमारी केवाईसी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो वेरीफाइड डिजिटल लॉकर, यानी कि हमें जो है अपना एड्रेस प्रूफ और पैन कार्ड, यानी कि आधार कार्ड और पैन कार्ड यहाँ पर अपलोड करना है। ये हम डिजिटल लॉकर से भी दोस्तों इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोनों को ही आप यहाँ पर अपलोड करके दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर केवाईसी का जो एड्रेस है वो पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आप अपने केवाईसी का कंप्लीट एड्रेस डालेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कम्युनिकेशन एड्रेस, तो अगर आपका केवाईसी और कम्युनिकेशन एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आप टिक करेंगे, वरना इन फील्ड में आप जो है अपना केवाईसी का एड्रेस भी टाइप करेंगे जहां पर आपसे वार्तालाप हो सके। जैसे कि आपने देखा होगा कि किसी कोई व्यक्ति का घर का एड्रेस अलग होता है और जॉब कहीं अलग करता है, तो इस तरीके से आपसे एड्रेस पूछा जा रहा है। सेम है तो यहाँ पर टिक करके दोस्तों पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों you are eligible for दस हज़ार रुपये के loan के लिए हम एलिजिबल हैं, यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर हमारे सामने है कि आप तीन महीने के लिए, छः महीने के लिए, नौ महीने के लिए या बारह महीने के लिए, कितने महीने के लिए आप लेना चाहते हैं। अगर आप बारह महीने के लिए लेंगे तो आपको नौ सौ इक्यावन रुपये एवरी मंथ, प्रत्येक मंथ जो है इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। तो आप कंफर्म एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ और डिटेल पूछी जा रही है। यहाँ पर हमें जो है अपने फादर या वाइफ में से किसी एक का नाम बताना है, तो यहाँ पर हम फादर सेलेक्ट करेंगे, फादर का नाम बताएंगे और इसके साथ साथ अपने जान पहचान में दो कम्युनिकेशन यहाँ पर मोबाइल नंबर बताने हैं, यहाँ पर टिक लगाना है और कंफर्म पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने नेक्स्ट ऑप्शन आया है प्री सैंक्शन। यहाँ पर हमें अपने बैंक अकाउंट का नंबर देना है, यहाँ पर फिर से बैंक अकाउंट का नंबर देना है, यहाँ पर आईएफएससी कोड देना है और यहाँ पर हमें बैंक में जो नाम है दोस्तों वो देना है और उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे सामने ऑप्शन आ चुका है you have been approved a loan of दस हज़ार रुपये का जो loan है वो अप्रूव्ड हुआ है, जो कि हम बारह महीने के लिए ले रहे हैं, जिसकी जो इंस्टॉलमेंट है वो नौ सौ इक्यावन पड़ेगी। यहाँ पर हमें पूरी प्रीव्यू दिखाया गया है, पसंद है तो यहाँ पर हम टिक लगाएंगे I confirm loan sanction details और कंफर्म पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो कंग्रेचुलेशन your loan of दस हज़ार रुपये का जो loan है दोस्तों वो अप्रूव्ड हो चुका है और ये कुछ ही समय के अंदर दो तीन घंटे के अंदर हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस ऐप पर आकर दस हज़ार रुपये तक का loan कम से कम या मैक्सिमम आप जो है यहाँ पर जो है तीन लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। और आपने देखा कि कहीं पर भी हमने जो है बैंक स्टेटमेंट अपलोड नहीं करी है, आधार कार्ड पैन कार्ड के बेस पर भी हमें यहाँ पर दस हज़ार रुपये का loan आसानी से मिल गया है।
तो अगर आप ऐसी ही वीडियो चाहते हैं, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।